अब दोस्तों गुड़ मॉर्निंग कैसे हैं आप सब लोग अभी मैं बना रही हूं आलो के पराथे और इसमें आलो के पराथे के लिए मैंने सारे मसाले ले लिए मसाले में मैं कुछ ज्यादा नहीं डालती हूं मसाले में मैंने सिर्फ अज्वाइन डाल दिया अज्वाइन लिया है धनिया पाउडर और आम चूर पाउडर देस्ट यही मेरे मसाले होते हैं और बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत सारा हरा धनिया और नमक आप कम ज्या सारा काम खतम करने के बाद अभी चाहरे हैं हम लोग फनीचर स्टोर में क्योंकि मुझे दो बैड लेने थे किसी के लिए तो वह मैं लेने जा रहे हूं तो मैंने सुच चलू मैं आपके साथ भी शेयर कर देती हूं कि यहां के फनीचर स्टोर कैसे होते हैं अभी मैं पहुंच गए हूं टाउन में जा रही हूं फनीचर स्टोर में अभी पहुंच गए हूं मैं फनीचर स्टोर में और चलते हैं अंदर देखते हैं क्या क्या मिलता है तो चलिए यहां यहां पे यहां पे बैट जैसे बहुत जैसे बहुत Nacional कि लिए संगल बेट लेना आए तो सिंगल भी मिल जाता है पूरा रूम का सेट भी मिलता है तो पूरा रूम का सेट भी मिलता है एक जिए प्राइश लग हैं अ야 में क्तरस की अरलगु नहीन BIES होता है एक आलगु नहीं अलगर तो अभी मैं सबके प्राइज देख रही थी तो मैं आपको एक चियर का प्राइज बताती हूं यह जो चियर रखी हुए ना यहां पर यह है 1599 डॉलर यहां का जो लोकल डॉलर है और यूएस में हो गए वो 600 यूएस तो 600 यूएस के एक सिंगल चियर है अब करें लिए था जो मुझे चाहिए था और मैं पास में एक चैनिज इस्टोर था क्योंकि मुझे घर के लिए कुछ चाहिए था तो यहां पर आये थी मैं तो यह मैंने देखे कि यहां तो बड़ी प्यारी लग रही है है चाइनीज यह लेकिन देखने में बहुत ही नहीं कर पाई बाद में क्योंकि वे बिलिंग भी कराना है अकेले जाओ तो ऐसे ही होता है तो पूरा काम नहीं होता है और खुशी घर आ गया घर में आज हमने लंच बनाए स्टीम बेजेटेबल और साथ में टोस्ट ब्रेड क्योंकि कभी-कभी सुबे में पराठे खायते न नास्ते में तो कभी-कभी ऐसे हलका फुलका अच्छा लगता है तो हमने यह खा लिया खुशी के लिए मैंने चीज टोस्ट बना दिया और अपने लिए सिंपल मैंने तो बेजेटेबल लिखाया मैंने ब्रेड ने काईगा मुझे ब्रेड इतना पसंद नहीं है तो फ्रें इंडिया मैं नहीं वेस्ट इंडिया मैं नहीं वेस्ट इंडियस में हूँ